विपक्ष जिसमें मुख्य तोर पर कॉंग्रेस दल भी शामिल है। कॉंग्रेस और उनके साथियों को सम्विधान पे कम से कम बोलने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है। क्यों नहीं उसका कारण भी है। ये वही कॉंग्रेस है जिनोंने सही माइनों में सन 75 में आपात का लगा कर सम्विधान की हत्या करने का काम किया। देश में अगर कभी समय के किसी काल खंड में अगर लोकतंतर की हत्या की गई तो वो सन पिचत्तर में अपात काल लगाकर कॉंग्रेस की ही सरकार के दौरा की गई दूसरा कारण आज जब मेरे प्रधानमंद्री आधनिया नरेंद्र मोधी जी ने जिस तरीके से बाबा साहिब को सम्मान देने का काम किया उनसे जुड़े वे जितने भी स्तलते जहां उन्होंने सिक्षा हासिल की लंडन में हो या जहां उन्होंने नागपुर में दिक्षा हासिल की वो दिक्षा भूमी हो या महराश्चा मुंबई में चैट भूमी हो या दिल्ली में जहां वो रहते थे वो हो या मौ में जहां उनका जन्म हुआ हो इन सारे स्थलों को जिस तरीके से विक्सित करकर उन्हें पंच तीर्थ के तौर पर प्रधान मंत्री जी ने विक्सित करकर बाबा साहिब को सम्मान देने का काम किया उसके बाद कॉंग्रेस और उनके घटक दलों को डॉक्तर बाबा साहिब हीमरों अमबेटकर जी की याद आई 89 से पहले तक बाबा साहिब की एक तस्वीर तक भारत की संसद में नहीं थी जिनोंने सम्विधान बनाया जिस सम्विधान की प्रतिलीपी आज की तारीख में कॉंग्रेस के नेता और उनके तमाम घटक दल के साथी हाथ में लेकर गूमने का काम करते हैं उसी सम्विधान के निर्माता की एक तस्वीर तक भारत की संसद में नहीं थी जबकि कॉंग्रेस के तमाम बड़े नेताओं की और उसमें से एक ही परिवार के तीन तीन नेताओं की तस्वीर भारत की संसद के सेंटरल हॉल में लगी हुई थी ये वही कॉंग्रेस पार्टी है जिनोंने बाबा साहिब को हरवाने का काम किया और आज इनको वही संविधान के निर्माता याद आते हैं आज इनको वही संविधान याद आता है हकीकत है सिर्व जूट बोलना इनका काम है लोग सबाद चुनाओं में भी इनोंने जूट बोला कि अगर नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार देश के प्रदान मंत्री बनेंगे तो संविधान की हत्या हो जाएगी आरक्षन खटम कर दिया जाएगा लोगतंत्र समाफ कर दिया जाएगा आज लगबद छे महेने होने को आया बताएं किसका आरक्षन चीन लिया गया कहां का सम्विधान खदम कर दिया गया या कौन से लोकतंत्र की हत्या कर दी गई सिर्फ जूट बोलना कॉंग्रेस और इनके घड़क दलों का काम है और यही परिणाम यही कारण है कि महराष्टा जैसे राज्यों में जहां इनके बड़े से बड़े घड़क दल एक साथ है वहां पर इनकी इतनी बड़ी हार होती है हर्याना जैसे राज्यों में जहां एक तरफा इनको समर्तन मिलना चाहिए था वहां इनकी बड़ी हार होती है क्यों? क्योंकि दीरे दीरे जनता अब इनके जूट को समझ गई है इसलिए आज सम्विदान दिवस आज से पहले मुझे बताईए किसने मनाय था सम्विदान दिवस जब तक नरेंद्र मोदी जी की केंद्र में सरकार नहीं आई थी 26 नवंबर को कोई याद भी नहीं करता था कोई जानता भी नहीं था सम्विदान दिवस मनाना तो बहुत दूर की बात है इन्होंने कभी इस दिवस का जिक्र तक नहीं किया आज जब मेरे प्रधान मंतरी जी के नेतरित में बार बार इस संकल को दोराया जाता है कि देश चलेगा तो सिर्फ सम्विदान के आदार पर उस बात से विपक्ष और कॉंग्रेश के नेता राज़त के नेता बुखलाते हैं घबराते हैं पहली बात तो वो किसी राजनितिक सक्रिय राजनीती से वो जुड़े वे नहीं है उनकी बात पे किसी प्रकार की प्रतिक्रिया देना कोई जरूरी नहीं है पर हाँ उनके परिवार के कई सदस से सक्रिय राजनीती में है और वो ऐसे घड़क डल में हैं जो हम लोग के गड़बंदन का हिस्सा है ऐसे में सुझा बस इतना देंगे जिनका आप जिक्र कर रहे हैं वो हमारे मुक्य मंत्री जी की कृपा पर जेल से वो बहार आए हैं और किस संगीन आरोप में वो जेल के अंदर थे ऐसे में पुना उसी समाज से आने वाले लोगों पर जिस समाज के उपर उंके उपर आरोप लगे थे पुना उसी समाज के लोगों पर जब वो एक उंगली उठा रहे हैं कि उन्होंने किसका साथ लिया नहीं गया मैं बस उनको इतना सजाओ दूँ कि वो खुद एक राजनितिक परिवार से आते हैं भले खुद सक्रिय राजनिती में नहीं है और उनके परिवार के सदस्य उखा आगे भी सुनाओ लड़ना है सब करना है ऐसे नाम लेकर पासवानों के उपर इस तरीके से उंगली उठाना पासवान समाच के उपर इस तरीके से उंगली उठाना मुझे नहीं लगता कि गड़बंदन में क्योंकि उनके परिवार के सदस्य यह उच्छे कर बाकी उन्होंने जो कहा नहीं का जैसा मैंने कहा वो सक्रिय राजनिती में नहीं है उनके जवाब देना को जरी है पिरे समझ में नहीं आता कि जब ये लोग सरकार में होते हैं ये सारी सोच इनके जहन में तब क्यों नहीं आती है ये तमाम चीजे विपक्ष में जाने के बाद इनके संग्यान में क्यों आने लगती है आज जब ये सारी बाते बोलते हैं कुछ दिनों पहले मेरे प्रदान मंत्री का स्वागत करते वे बोल रहते कि अच्छा होता अगर वो विशेश राज का दरजा लेकर आते तो भाईया आप थे नहीं क्या केंद सरकार में ये लोग केंद सरकार का हिस्सा थे की नहीं थे और उस वक्त तो नीती आयोग होता था आज की तारीक में जो प्लानिंग कमिशन होता था आज की तारीक में जो नीती आयोग है तो उस वक्त तो ऐसे सहज प्रवधान भी थे अगर ये चाहते आज की तारीक में अगर हम लोग प्रवधानों का जिक्र करें तो कई ऐसे प्रवधान है जिसकी वजह से हम लोग को ये कठनाई आ रही है पर उस वक जब इनकी पार्टी लगाता निरंतरता में केंद्र सरकार का हिस्सा थी क्यों नहीं इन लोगों ने बिहार को विशेश राज का दर्जा दिलवा दिया ये बाते कहने के लिए और और जब अपना समय आता है करने के लिए कुछ और ये आपकी सोच को दर्शाता है कि आप इन मुद्दों पर ऐसे मुद्दे जो इतने सेंसिटिव हैं जो इतने गंभीर हैं उसमें सिर्फ आप राजनितिक सोच करना चाते हैं आप सिर्फ राजनितिक करना चाते हैं ये गलत हैं देगे सबसे पहले तो मुझे खुशी है इस बात की और मैं अपने संगठन के तमाम साथियों का जो बिहार में हैं, जो जारखन में हैं, मैं सब का मैं धन्यवाद दूँगा कि आज उन्होंने मेरे नेता, मेरे पिता आदनीय रामिलास पासवान जी के उस सपने को पूरा किया, जहां उनकी चाहत थी कि लोग जन्शक्ती पार्टी का भी प्रतिनिदित्व करने वाले विधाये जारखन की विधान सभा में हो, हम लोगोंने 2014 में भी एंडिये गड़ब कि चत्रा में गड़बंधन के तहट एक सीट पर हम लोग को चुनाओ लड़ने का मौका मिला और उस सीट को एक बड़े मारजन से, लगबग 19,000 वोटों के मारजन से जनारधन पासवान जी ने जीतने का काम किया, जिससे अब लोग जन्शक्ती पार्टी रामिलास की उपस सिती एक और राज्य में हो गई है, बिहार में जहां पांच सांसद हैं तो वही नागलेंड में हम लोग के दो विदाएक है, अब एक विदाएक हम लोगों का जारखन में भी है, तो ये मेरे उस नेता के सपने को पूरा करता है, जिसमें आदनिय रामिलास पासवान जी ने सफलता हासिल की, केंद्रिय नेत्रेतु का तमाम वरिश नेताओं की ये सोच थी कि उसी टीम को, ये जिम्मेदारी बिहार विदान सबाद चुनाओ को मदे नज़ा रखते वे भी दी जानी चाहिए है, और ऐसे में उसी सोच के साथ ये जिम्मेदारी दी गई है, मैं मानता क्रेट बरकरार रखना चाहेंगे, बर सबसे जादा मेहत्वपूर्ण है कि अगले साल जो बिहार विदान समा में चुनाओ हो रहें, सीटो की संख्या गडबंदन के भीतरी तैह होंगी उससे पहले, मैं आपके साथ कतई साजा नहीं कर सकता हूँ, पर हाँ, जितनी सीटे लड़ेंगे, 100% स्ट्राइक रेड उसमें भी रहे, यही लक्ष है मेरा और मेरी पूरी टीम का